नमेश्का दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर आज मैं आपको कब्स की समास्या से राहत पाने के लिए कुछ घरे लोनस्कों के बारे में पताने वाली हूँ कब्स यनि की कॉंस्टिपेशन होने का मतलब है मल त्याग में परिशानी होना या फिर मल का समाने से कम आना कब्स एक ऐसी इस्तिती है जिसमें व्यक्ति का पाचन तंत्र खराब हो जाता है जिसकी कारण वह जो भी खाना खाता है उसे पचान नहीं बाता है कब्स तब होती है जब कोलन बहुत अधिक पानी को अफशोशित करता है यह तब हो सकता है जब कोलन की मास पेशियां धीरे धीरे संक्रमित हो जाती है जिससे की शरीर में पानी की कमी होती है और पानी की कमी से आतों में मल सूखने लगता है जिससे मल त्याग में बहुत ही In activity के कारण मतलब कि एक दम से बैठे बैठे काम करना बहुत जादा कहीं जाना नहीं physical activities नहीं करना। कुछ दवाईयों के कारण बहुत ज़ादा डेरी उत्पादों के सेवन की वज़ा से, बढ़ती उम्र की वज़ा से, समाने रुटीवन में अचानक से बदलाव होने के कारण भी कब्ज यानि की कॉंस्टिपेशन की समास्या हो जाती है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको इस समास्या से निपटने के लिए कुछ बहुती बहतरीन घरे लुनस्कों के बारे में बताने वाली हूँ। दोस्तों, सबसे पहला जो निपटने के लिए कब्ज के लिए उसमें आपको जरूरत होगी अजवाइन, इसब घोल और सौंट की। इसे इस्तमाल करने के लिए अजवाइन, इसब घोल की भूसी और सौंट को सामाने मात्रा में पीस कर एक चमच सोते समय गरम पानी के साथ सेवन कीजे दोस्तों। इससे आपको कब्ज भी नहीं बनेगी, अगर आपको गैस की प्रब्लम है तो वो भी दूर हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, मुलैठी जो होती है न, वो भी कब्ज को दूर करने के लिए बहुत ही बहतरीन मानी जाती है। इसे इस्तमाल करने के लिए पिसी हुई सौट 12 ग्राम, मुलैठी 12 ग्राम, गुलाब के सुखे हुए फूल 6 ग्राम, एक गिलास पानी में डाल कर अच्छी तरह से इन्हें उबाल लीजे और फिर आधा पानी रहने पर उतार कर थंडा होने दीजे। दोस्तों फिर छान कर रात को सोते समय इसका सेवन कीजे। इससे भी आपका कब्ज बहुत ही जल्दी दूर हो जाएगा। तो दोस्तों आपको हमारे दूर दी गईया जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इससे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत देने।